हेलो दोस्तों, welcome back to Teaching Fair. आज की इस वीडियो में आप सभी से शेयर करने वाली हूँ छः डीपीएस स्कूल की वैकेंसीज़। ये अलग अलग राज्यों से होंगी और यहाँ पे आपको सभी सब्जेक्ट्स के लिए वैकेंसीज मिल जाएंगी। सैलरी 7th पे स्केल के अकॉर्डिंग होगी। तो हम इसकी डिटेल्स कवर करेंगे, बने रहें चैनल पे। और दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। हमारी facebook group भी है, वहाँ से ज़रूर जुड़ जाएं। हमारी चैनल आपको इंडिया की हर स्टेट से टीचिंग जॉब प्रोवाइड करने की कोशिश करती है और हमारी facebook group से भी ज़रूर जुड़ें। तो बढ़ते हम अपनी पहली एडवर्टीज़मेंट की तरफ। पहली वैकेंसी आपकी हो जाएगी यूपी मोदी नगर, दिल्ली मेरठ रोड का लोकेशन है। तो डीपीएस मोदी नगर आप देख सकते हैं, अप्रैल 2023 से आपकी ज्वाइनिंग होगी। यहाँ पे ये स्कूल ग्रेड नर्सरी से क्लास सेवेंथ तक है। प्री प्राइमरी, प्राइमरी टीचर्स की रिक्वायरमेंट है। टीजीटी में ये सारे सब्जेक्ट्स होंगे, आप अपना सब्जेक्ट चेक कर लें। ग्रेजुएशन या मास्टर्स आपके सब्जेक्ट में और बीएड के साथ। स्पेशल एडुकेटर की रिक्वायरमेंट है। काउंसलर और health wellness teacher, physical education, art, music, dance, computer teacher. तो यहाँ पे एक्सपीरियंस तो यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है, फ्रेशर्स भी अप्लाई कर पाएंगे। दो साल का अगर एक्सपीरियंस है तो प्रेफरेंस मिल जाएगा। यहाँ पे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे D P S Modi Nagar dot com. Last date apply करने की हो जाएगी ट्वेल्थ जनवरी। कई डीपीएस, कई स्कूल्स में आपको मेल के थ्रू अप्लाई करना होता है और कई डीपीएस में आपको ऑनलाइन ऑफिशियल वेबसाइट पे अप्लाई करना होता है। अभी कुछ दिनों पहले डीपीएस रांची की वैकेंसी आई थी दोस्तों, उसे भी डीपीएस रांची छत्तीसगढ़ का था चंबा करके, वहाँ की वैकेंसी आई हुई थी और डीपीएस कोलकाता की थी। तो वो तीनों ही आपकी ऑनलाइन अप्लाई करनी थी ऑफिशियल वेबसाइट में। और डीपीएस रांची की आपकी थाउजेंड रुपीज़ की, क्योंकि रेगुलर वैकेंसीज़ हैं। और डीपीएस भी दोस्तों अलग-अलग टाइप की रिक्रूटमेंट प्रोवाइड करती है। कई बार रेगुलर 7th पे स्केल के अकॉर्डिंग सैलरी देती है आपको, कई बार सिक्स्थ पे और कई बार कॉन्ट्रैक्चुअल पे पे रखती है। तो अलग-अलग सैलरी देती है। तो यहाँ पे आप देखें, इसको मोदी नगर का लोकेशन है, ज़रूर अप्लाई करें। आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे चेक करना होगा एक बार। नेक्स्ट वैकेंसी आपकी डीपीएस पाली, स्टेट राजस्थान का है, जयपुर अजमेर रोड का लोकेशन है। यहाँ पे ये सारे सब्जेक्ट्स और नॉन टीचिंग वैकेंसीज भी है। PGT, TGT all subjects, primary all subjects, vice principal, counsellor, receptionist, hostel wardens male और फीमेल, लाइब्रेरियन, स्पेशल एडुकेटर और वेलनेस टीचर। एक्टिविटी में music, dance, activity teachers, PTI. तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है आपको। यहाँ पे <clears throat> इंटरव्यू के लिए पहले आप मेल के थ्रू अप्लाई कर दें। सेशन देखें 23-24, तो अप्रैल से आपकी ज्वाइनिंग होगी। आपको पहले रेज्यूमे और आपकी application passport size photograph mail के थ्रू सबमिट करनी है। मेल आईडी यहाँ पे D P S Pali principal at the rate Gmail dot com. और इंटरव्यू के लिए आप जा सकते हैं अगर आपकी रेज्यूमे शॉर्टलिस्टेड होती है। आपको अगर कॉल आता है तो आप इंटरव्यू के लिए इसी स्कूल की लोकेशन पे आपको जाना होगा। नेक्स्ट वैकेंसी जामनगर से है, गुजरात में पड़ता है ये डीपीएस जामनगर। यहाँ पे आप वैकेंसी देखें, primary, pre primary teachers, primary teachers में ईवीएस, मैथ्स और इंग्लिश, पीजीटी में ज्योग्राफी, मैथ, केमिस्ट्री, इंग्लिश और फिज़िक्स, टीजीटी में साइंस, इंग्लिश और एसएसटी, एक्टिविटी के लिए art and craft, music, dance और ड्रामा, एकेडमिक कोऑर्डिनेटर और असिस्टेंट लाइब्रेरियन। ये आपका लोकेशन जामनगर, रिलायंस हाईवे, वसई, जामनगर। तो यहाँ पे आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो दोस्तों, ज़रूर अप्लाई करें। डीपीएस सभी ऑल इंडिया में ब्रांचेज है डीपीएस की, अच्छी सैलरी प्रोवाइड करते हैं। जैसा कि मैंने कहा आपको बाद में ही पता चलेगा, जैसे कई बार लिखा होता है, इसमें अभी सेवेंथ पे नहीं लिखा है, और अभी आप मोदी नगर में देखोगे, मोदी नगर वाले में भी सेवेंथ सेवेंथ पे नहीं लिखा है, तो हम नहीं कह सकते हैं कि सेवेंथ पे के अकॉर्डिंग ही सैलरी मिलेगी। बट कई स्कूल्स में रेगुलर पोस्ट की जब एडवर्टीज़मेंट आती है तो एडवर्टीज़मेंट में ही लिख देती है कि सेवेंथ पे दी जाएगी। तो ये तीनों में आप देख सकते हैं, मैं श्योर श्योर होकर के नहीं बोल सकती हूँ कि ये तीनों में आपको सेवेंथ पे मिल जाएगा, लेकिन हाँ अच्छा है, अगर आपको नहीं मिलता, कॉन्ट्रैक्चुअल मिलता है तो कुछ सालों के बाद सेवेंथ पे लागू आपको कर ही दिया जाता है, प्रोबेशन पे रख ही दिया जाता है। तो यहाँ आपको मेल के थ्रू अप्लाई करना है, अपना रेज्यूमे और photograph H R at the rate D P S Jamnagar dot edu dot in पर भेजें। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पे देखिए, अगेन अप्रैल की, अप्रैल 2023 से ज्वाइनिंग है। D P S Visakhapatnam steel plant, ये आपका विशाखापट्टनम साउथ की लोकेशन है, उक्कुनागरम विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम I think Orissa का है ये, उड़ीसा विशाखापट्टनम, मैं एक बार श्योर नहीं हूँ उड़ीसा या फिर साउथ का, उड़ीसा है, yes. PGT English, physics, TGT Hindi, primary में आर्ट, हिंदी और instrumental music, special education teacher. आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो चार्जेस लगाए गए हैं, जहाँ पे एप्लीकेशन चार्जेस लगाए गए होते हैं वहाँ पे कैंडिडेट का मन छोटा हो जाता है कि चार्ज दो फिर अप्लाई करो, तो कितना पैसा कमा रहे होते हैं इस तरीके से, बट क्या करें, करना ही पड़ता है। फाइव हंड्रेड रुपीज़ का डिमांड ड्राफ्ट आपको बनाना है in favour of D P S Visakhapatnam. Within fifteen days आपको अप्लाई करना है। पहले स्कूल की वेबसाइट में आप इसकी एप्लीकेशन फॉर्म और सारी डिटेल्स, एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करके उसे फिलअप करके फिफ्टीन डेज़ के अंदर अपने सारे डॉक्यूमेंट्स के ज़ेरॉक्स कॉपी सेल्फ अटेस्टेड करके इस लोकेशन पे भेजें।
अगली वैकेंसी <clears throat> आपकी डीपीएस शहीद पथ, ये आपकी लखनऊ की लोकेशन है, DPS LKO Lucknow UP. PGT all subjects, TGT all subjects, primary female teacher, pre primary female teachers, other teachers में यहाँ पे एक्टिविटीज़ के लिए हैं computer, theatre, French, dance, music, physical education, lab assistant, administrator. अब एडमिन एडमिन में नॉन टीचिंग में transport incharge, accountant, front office executive, marketing assistant, PA to principal, admission counsellor, ये सारी वैकेंसीज हैं। आप यहाँ पे देखिए यूपी स्टेट सिक्स्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग आपको सैलरी दी जाएगी। तो हर डीपीएस की अलग अलग सैलरी स्केल है। यहाँ पे आपको सीवी के साथ फोटोग्राफ भेजना है इस दिए गए मेल आईडी पे विद इन टेन डेज़। और ये सारी की सारी वैकेंसीज आज की न्यूज़पेपर में रिलीज़ हुई हैं, तो ज़रूर अप्लाई करें। लखनऊ की लोकेशन है, कैंपस यहाँ पे आपका शहीद पथ, तो आपको मेल के थ्रू अप्लाई करना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट डीपीएस की तरफ, जो कि आपकी बिहार से है। बिहार की कैपिटल सिटी पटना ईस्ट, पटना से है ये डीपीएस पटना। ये रेसिडेंशियल भी है, डे स्कूल भी है, सेवनटीन एकड़ का कैंपस है। यहाँ vice principal, PRT, TGT, PGT में all subjects, minimum three years का एक्सपीरियंस तो होना ही चाहिए। बाकी वैकेंसीज भी हैं जैसे counsellor, educator, front desk office executive, executant, executive assistant to principal, dance, mother teachers for nursery, pre primary and class one. यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आप रीलोकेट होना चाहते हैं पटना में तो ज़रूर अप्लाई करें। इस स्कूल में आपको 7th पे कमीशन के अकॉर्डिंग सैलरी दी जाएगी, because यहाँ पे एडवर्टीज़मेंट में ही मेंशन्ड है। या फिर अगर आपका ऑलरेडी 7th पे है या फिर पहले की जो भी सैलरी है, कह नहीं सकते, plus extra emoluments, minimum twenty percent hike in their last drawn salary. अगर आपकी अगर 7th पे नहीं मिलता है, कॉन्ट्रैक्चुअल में भी रखते हैं, तो अगर आपकी थर्टी थी तो आपको ट्वेंटी परसेंट हाइक दे करके इस तरीके से रखा जाएगा फॉर आउट स्टेशन कैंडिडेट्स। आपको यहाँ एडवांटेजेस में, बेनिफिट्स में free food, air condition accommodation और दो बच्चों की फ्री एडुकेशन मिलेगी। आपको यहाँ रेज्यूमे और आपको हार्ड कॉपीज़ कवरिंग लेटर के साथ, आप अपना रेज्यूमे तो रखें ही, लेकिन साथ ही साथ एक Cover Letter होना चाहिए। Cover Letter यानी कि एप्लीकेशन लेटर कैसे लिखना होता है, आप एक वीडियो चेक कर सकते हो। मैंने इस टॉपिक पे Cover Letter पे वीडियो भी बनाई हुई है। उसे आप या तो सॉफ्ट कॉपी में टाइप करके प्रिंट आउट निकाल लें अगर, क्योंकि आपको हार्ड कॉपी भेजना है, और वही सेम सॉफ्ट कॉपी आप अटैच कर दें मेल में। मेल यहाँ पे career at the rate D P S Patna east dot com. तो इसमें आपको रेज्यूमे और Cover Letter भी भेजना है और बाई पोस्ट आपको दोनों हार्ड कॉपीज़ भेजनी है। एड्रेस, पोस्टल एड्रेस, पोस्ट अगर नहीं करोगे तो आपका एप्लीकेशन इनकम्प्लीट होगा। दो तरीके से यहाँ पे करना ही पड़ेगा आपको।
तो इतना ही दोस्तों इस वीडियो में। ज़रूर अप्लाई करें। सभी डीपीएस की सैलरी अच्छी ही होती है as compare to other private schools. अगर वो फिर भी कॉन्ट्रैक्चुअल भी होती है तो भी आपको एक दिन अच्छा मिल ही जाता है, तो ज़रूर अप्लाई करें। अगले वीडियो में और अलग-अलग प्राइवेट स्कूल की वैकेंसीज कवर करूंगी। बने रहें चैनल पे। चैनल को अपने दोस्तों कलीग्स के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर यह आपके काम आ रही है तो अच्छी फीडबैक, एप्रिसिएशन नोट ज़रूर डालें कमेंट बॉक्स पे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।